Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं Dr Saleem और आज हम एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जिससे दुनिया भर में करोड़ों लोग पीड़ित हैं। जी हाँ दोस्तों, बॉडी में खून की कमी हो जाना एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो कि बहुत सारी दूसरी कॉम्प्लिकेशंस को भी जन्म दे सकती है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे बॉडी में खून की कमी पैदा होने के लिए रेस्पॉन्सिबल कुछ बहुत ही कॉमन कॉजेस के बारे में, खून की कमी होने पर हमारी बॉडी में क्या-क्या symptoms नज़र आते हैं इस बारे में, खून की कमी को नेचुरली कैसे दूर किया जा सकता है इस बारे में, और वीडियो के लास्ट में मैं आपके साथ एक बहुत ही इफेक्टिव नेचुरल होम रेमेडी भी शेयर करूंगा जो कि दोगुनी तेज़ी के साथ आपकी बॉडी के अंदर नया खून बनाना शुरू कर देगी। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, खून की कमी को anemia भी कहते हैं। ये एक ऐसी कंडीशन होती है जब हमारे खून में या तो hemoglobin नाम का एक प्रोटीन कम हो जाता है या फिर RBCs कम हो जाते हैं, यानी रेड ब्लड सेल्स कम हो जाते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो RBCs में मौजूद ये hemoglobin ही ऑक्सीजन को कैरी करता है और बॉडी के सभी सेल्स तक पहुंचाता है। और इसलिए अगर हमें anemia हो जाए, खून की कमी हो जाए, तो इसका असर हमारी पूरी की पूरी बॉडी के ऊपर पड़ता है, क्योंकि जितने भी ऑर्गन्स होते हैं, सेल्स होती हैं, उनकी ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। इसके नतीजे में वहाँ ऑक्सीजन कम पहुँचती है और सभी जगह कमज़ोरी पैदा होनी शुरू हो जाती है। बॉडी में खून की कमी होने के पीछे कुछ कॉमन कॉजेज हो सकते हैं। बॉडी में आयरन की कमी होने की वजह से, या फिर अगर बी ट्वेल्व कम हो जाता है उसकी वजह से, फॉलिक एसिड कम होने की वजह से, या फिर अगर किसी कारण से आपके अंदर एक्सेसिव ब्लड लॉस हो जाता है, जैसे कि मान लीजिए कोई चोट लग गई है, कोई एक्सीडेंट हो गया है, या फिर लेडीज़ में कई बार मेंसेस में ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होने लगती है, तो इन सभी कारणों से आपके अंदर anemia हो सकता है। Anemia होने पर हमारी बॉडी में कमज़ोरी आने लगती है, सांस फूलने लगता है, कई बार दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, चक्कर आने लगते हैं, कभी-कभी बैठकर उठते हैं तो आंखों के सामने अंधेरा सा आ जाता है, हाथ पैर ठंडे ठंडे रहते हैं और चेहरा पीला पड़ने लगता है। अगर इस तरह के लक्षण आपके अंदर नज़र आ रहे हैं तो ये सीधा-सीधा इशारा है कि आपके अंदर खून की कमी हो रही है। अब सवाल आता है कि आखिर खून की कमी को कैसे दूर किया जाए। दोस्तों, आमतौर पर खून की कमी दूर करने के लिए आयरन के सप्लीमेंट्स या फिर मल्टीविटामिन सप्लीमेंट्स लिए जाते हैं। इस तरह के सप्लीमेंट्स को लेने से आपका hemoglobin बहुत तेज़ी से बढ़ता है, लेकिन आयरन सप्लीमेंट सभी लोगों को सूट नहीं करते हैं। ख़ास तौर से अगर आयरन सप्लीमेंट जो आप ले रहे हैं वो लो क्वालिटी का है तो इसे लेने से कई बार आपके अंदर इंडाइजेशन हो सकता है, कई बार कॉन्स्टिपेशन की शिकायत हो सकती है, या फिर कभी-कभी आपको डायरिया भी हो सकता है। इसलिए बॉडी में खून बढ़ाने के लिए या कमज़ोरी को दूर करने के लिए आप जब भी कोई सप्लीमेंट लेते हैं तो पहले मेक श्योर कर लें कि ये अच्छी क्वालिटी का है, रिलायबल है। वैसे मार्केट में बहुत सारे इस तरह के सप्लीमेंट्स अवेलेबल हैं जो कि खून बढ़ाते हैं, ताकत बढ़ाते हैं, लेकिन इनमें से एक प्रोडक्ट जो आप अपनी कमज़ोरी को दूर करने के लिए ले सकते हैं वो है फाइटिका Vita 365।
फाइटिका Vita 365 के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बताता चलूं कि ये एक बहुत ही बढ़िया मल्टीविटामिन सप्लीमेंट है, जिसमें आपको 10 एसेंशियल विटामिन्स के साथ साथ आयरन मिलता है, मैग्नीशियम मिलता है, कॉपर, जिंक, आयोडीन, मैग्नीज और क्रोमियम जैसे ज़रूरी मिनरल्स मिलते हैं। Ginseng, grape seed extract, prebiotics और अश्वगंधा जैसे कुछ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स भी इसके अंदर आपको मिलते हैं। विटामिन्स आपकी बॉडी के अंदर नरिशमेंट देते हैं, ताकत बढ़ाते हैं। आयरन आपके अंदर खून बनाता है, जिनसिंग बॉडी में एनर्जी और स्टेमिना को बढ़ा देता है, अश्वगंधा आपकी स्ट्रेस को कम करता है, प्रीबायोटिक्स जो इसके अंदर दिए गए हैं ये आपके पेट को, आपकी गट हेल्थ को इंप्रूव करते हैं और आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ा देते हैं। वहीं ग्रेप सीड एक्सट्रैक्ट एक ऐसा ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट है जो कि बॉडी को फ्री रेडिकल डैमेज से बचाता है और as an anti ageing factor काम करता है, जिससे आप ज़्यादा लंबे समय तक जवान दिखाई देते हैं और फील भी करते हैं। Vita 365 को रेगुलरली लेने से ये आपकी एनर्जी को बढ़ा देता है, anemia को दूर करता है, आपके अंदर नया खून बनाता है, स्ट्रेस को कम करता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है और आपके बोन्स और जॉइंट्स को भी हेल्दी बनाए रखता है। इसकी सिर्फ एक या दो टैबलेट आप रोज़ाना सुबह नाश्ता करने के बाद या फिर लंच करने के बाद ले सकते हैं। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप फाइटिका Vita 365 को कम से कम 3 महीना यानी 90 दिन तक ज़रूर लें। इसके बारे में अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं या फिर Vita 365 को आप परचेज करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। वहां से क्लिक करके आप इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं और चाहें तो इसको परचेज भी कर सकते हैं। दोस्तों, ऐसे लोगों को जिनको आयरन सप्लीमेंट सूट नहीं करते हैं, उन्हें हमेशा नेचुरल तरीके से खून बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। नेचर ने हमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें दी हैं जिन्हें खाकर हम खून की कमी को बहुत ही तेज़ी से पूरा कर सकते हैं। शरीर में खून की कमी दूर करने के लिए आपको 4 तरह के न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है। ये न्यूट्रिएंट्स हैं iron, vitamin B twelve, folic acid और विटामिन सी। आयरन के लिए आप पालक खा सकते हैं या फिर दालों को खा सकते हैं, खास करके मसूर की दाल और उड़द की दाल बहुत फ़ायदेमंद है। रामदाना, जिसको कि अमरिंथ या फिर राजगिरा भी कहते हैं, ये आप खा सकते हैं, या फिर अनार आप ले सकते हैं फलों में। रागी से बनी रोटियां, चुकंदर, खजूर और काले तिल या फिर गुड़ खाने से भी आपके अंदर कभी भी आयरन की कमी नहीं होती है। बी ट्वेल्व के लिए आप दूध ले सकते हैं, दही ले सकते हैं, अंडा ले सकते हैं या फिर मछली ले सकते हैं। वहीं फॉलिक एसिड की अगर बात की जाए तो हरी पत्तेदार सब्जियों में, दालों में, राजमा में, संतरे में, भिंडी में और चुकंदर में काफ़ी ज़्यादा फॉलिक एसिड होता है। इन चीज़ों के अलावा आपको विटामिन सी से भरी चीज़ों को भी डाइट में शामिल ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि विटामिन सी जो है ये हमारी बॉडी में आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। विटामिन सी रिच फूड्स लेने जैसे कि सिट्रस फ्रूट्स यानी संतरा, मौसमी, नींबू या आंवला खाने से आपके अंदर विटामिन सी काफ़ी सारा पहुंच जाता है। इसके अलावा कीवी और स्ट्रॉबेरी भी आप ले सकते हैं या फिर सलाद में खूब सारा टमाटर भी आप खा सकते हैं। इन सभी चीज़ों के अंदर भरपूर मात्रा में आपको विटामिन सी मिलता है, जिससे आपकी बॉडी में आयरन का एब्जॉर्प्शन बढ़ता है और खून की कमी दूर होने लगती है। दोस्तों, ये तो बात हुई कि आपको क्या-क्या चीज़ें खाने में खानी चाहिए। अब आइए जानते हैं कि आपको क्या चीज़ नहीं खानी है। तो सबसे पहले तो आपको चाय, कॉफ़ी और अल्कोहल से हर कीमत पे बचना चाहिए, क्योंकि ये जितनी भी चीज़ें हैं ये आपके अंदर आयरन और दूसरे न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन को रोक देती हैं। इसके अलावा अगर आप ड्राई फ्रूट्स खाते हैं या कोई भी दाल या राजमा बनाते हैं तो इसको बनाने से पहले या खाने से पहले पानी में कुछ घंटों के लिए ज़रूर भिगो कर रखें। जितने भी होल ग्रेन्स होते हैं, दालें होती हैं, ड्राई फ्रूट्स होते हैं या बीज होते हैं, इन सभी के अंदर फाइटिक एसिड पाया जाता है, जो कि हमारी बॉडी में ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स के एब्जॉर्प्शन को रोक देता है। पानी में जब आप इन चीज़ों को भिगोते हैं तो इससे ये फाइटिक एसिड न्यूट्रलाइज हो जाता है और इसीलिए इनको पानी में भिगोकर खाने से आपको ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं और जो न्यूट्रिएंट्स या जो आयरन आपके खाने में, आपकी डाइट में मौजूद होता है वो प्रॉपरली एब्जॉर्ब होता है, जिससे आपके अंदर खून की कमी नहीं होती है। दोस्तों, अब आइए जानते हैं anemia के लिए एक आयुर्वेदिक नुस्खे के बारे में। इनफैक्ट एक नहीं, मैं आपको दो नुस्खे बताऊंगा आज। एक नुस्खा होगा गर्मी के मौसम के लिए और एक होगा सर्दी के मौसम के लिए। गर्मी के मौसम में आप क्या करेंगे, आप आंवला और शहद से बना हुआ ये नुस्खा लेंगे। इसके लिए 100 ग्राम सूखे हुए आंवले आपको लेने हैं और इन्हें पहले बारीक आपको पीस लेना है और फिर छान के एक, अ, जार में आपको स्टोर करके इसको रख लेना है। इस पाउडर में से एक टीस्पून यानी करीब 5 ग्राम आंवले का पाउडर आपको लेना है और इसे एक टेबलस्पून शहद में मिलाकर दिन में 2 टाइम पानी के साथ खाना खाने के बाद लेना है। दोस्तों, आंवले में विटामिन सी काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है, जो कि बॉडी में आयरन के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। साथ ही विटामिन सी एक बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट भी होता है, जो कि शरीर को ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बचाता है। वहीं अगर सर्दी का मौसम है तो आप खजूर, काले तिल, शहद और दूध से बना हुआ ये वाला नुस्खा लीजिए जो अब मैं आपको बता रहा हूँ। इसके लिए आपको 4 खजूर लेने हैं और 1 टेबलस्पून काले तिल लेने हैं और इन दोनों ही चीज़ों को रात में पानी में भिगोकर आपको रख देना है। सुबह में खजूर की गुठली निकालकर इन खजूरों को इसी पानी में इन्हीं तिलों के साथ आपको पीस लेना है और फिर इस पेस्ट को दूध में डालकर अच्छी तरीके से आपको उबालना है। जब ये दूध आपका पीने लायक ठंडा हो जाए तो इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर सुबह-सुबह नाश्ते में रोज़ाना इसको आपको पीना है। इन दोनों ही नुस्खों से कुछ ही हफ्तों में आपके अंदर नया खून बनना शुरू हो जाएगा और बॉडी में ताकत भी आएगी। इन नुस्खों को आप अपने मौसम के हिसाब से जितने दिन तक चाहें उतने दिन तक ले सकते हैं। ये पूरी तरह से सेफ है। दोस्तों, ये जितनी भी चीज़ें मैंने आज आपको बताई हैं ये anemia में आपको सपोर्टिव थेरेपी देती हैं, यानी आपके अंदर खून को बढ़ाती तो हैं लेकिन ये क्यूरेटिव ट्रीटमेंट नहीं है। इसलिए अगर आपको anemia की दिक्कत है, ज़्यादा ही प्रॉब्लम है और आपको कमज़ोरी बहुत ज़्यादा महसूस होती है तो उस केस में आपको हमेशा अपने डॉक्टर से पहले कंसल्ट कर लेना चाहिए और उनके परामर्श के अनुसार जो दी गई दवाएं हैं उनको इस्तेमाल करना चाहिए। और उन दवाइयों के साथ ही आप चाहें तो ये होम रेमेडीज़ और ये बाकी नुस्खे जो हैं ये इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। मैं Dr Saleem आपसे फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.